Hi everyone, I am Fraz और यार इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स देने वाला हूं ऑन नोट मेकिंग। मेरी आपसे बस एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को कंप्लीट देखना और अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है तो इसको बाद में आकर के देख लेना, लेकिन एक बार बैठ करके इसको कंप्लीट एंड तक देख लेना, because इसमें जो मैं टिप्स वगैरह बताने वाला हूँ वो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगी। अब प्रॉब्लम्स क्या होती हैं? प्रॉब्लम्स बेसिकली ये होती हैं कि यार हम लोग DSA पढ़ तो लेते हैं, लेकिन हम पढ़ते हैं बहुत अलग अलग रिसोर्सेज से। हम कोई एल्गोरिथम किसी रिसोर्स से पढ़ते हैं तो दूसरा एल्गोरिथम कहीं और से पढ़ते हैं, एंड then सबके कोड्स अलग अलग होते हैं, सबके कोडिंग करने का तरीका अलग अलग होता है, अलग रिसोर्सेज पे अलग अलग तरीके से कोड करके दिखाया गया होता है। ऑल्दो लॉजिक सेम होता है, एल्गोरिथम सेम होता है, बट कोड करने का स्टाइल अलग होता है। तो जो लोग भी बिगनर्स हैं ना, उन लोगों को यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है और मुझे भी वो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी। होता क्या है कि हम लोगों ने let us से कहीं से प्रिम्स एल्गोरिथम पढ़ा, there is an algorithm called Prim's algorithm, हम लोगों ने कहीं से वो एल्गोरिथम पढ़ा, ओके। अब उस एल्गोरिथम को पढ़ने के बाद हम लोगों ने उसके नोट्स वगैरह कुछ नहीं बनाया, बस हमें याद हो गया उस टाइम पे कि this is the algorithm, this is how it works. हमने उसका लॉजिक भी ढूंढ लिया कि इस तरीके से एल्गोरिथम काम करता है, लेकिन बाद में हमने उसको रिवाइज किया। ऑब्वियसली हर दिन तो हम उसको यूज़ नहीं कर रहे हैं, जब हमने उसको इंटरव्यू के लिए रिवाइज किया तब हम लोग भूल चुके होंगे कि what is Prim's algorithm, कैसे काम करता था वो, ठीक है। At that time we need to recall the exact same thing जो हमने पहले पढ़ी थी। अगर आप कहीं और से जाके पढ़ेंगे ना, किसी और रिसोर्स से जाके पढ़ेंगे, you will most probably get confuse if you are a beginner. ये दिक्कतें बहुत ज़्यादा आती हैं। सो that is why अपनी प्रोग्रेस जो भी आपने करी है, 3-4 महीने लगा के DSA सीखा है अच्छे से, वो ज़ीरो ना हो जाए। That is why you need to make really good notes. और ऐसे नोट्स नहीं बनाने जो कि आपका पूरा टाइम खर्च करवा दें, बहुत ही छोटे नोट्स बनाने हैं और ऐसे बनाने हैं जो आपको रिवाइज करने में बहुत ज़्यादा आसानी कर दें। Okay, we will be talking about every tip that I used to do, जो मेरी बहन करती थी, and we will be discussing everything in detail. So please watch the complete video. और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले please do like the video और कमेंट डाउन बिलो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो, ठीक है। आपके लाइक्स एंड आपके कमेंट से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है एंड हमारी जो वीडियो है उसकी रीच बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। Please like the video. अब हम लोग आगे बढ़ते हैं नोट मेकिंग पे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोगों ने यार कुछ किसी रिसोर्सेज से अगर पढ़ा है, पहली बात तो हमें उसको रटना नहीं होता है। We don't have to memorize the algorithm, we have to understand the algorithm. समझ लोगे तो उसको याद करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। समझना is a solution to remember that particular piece of code. उसको समझ लोगे तो आपको कुछ लाइंस याद नहीं करनी पड़ेगी, लॉजिक याद करना पड़ेगा, and then you will be able to code it, ठीक है। अब आप किसी एल्गोरिथम को समझते हैं, आप बहुत रेफरेंसेज लेते हैं, कुछ आप अपने सीनियर से पूछते हैं, कुछ दोस्त से पूछते हैं कि यार ये जो लाइन लिखी है ये क्या कर रही है इसमें, ठीक है। इस तरीके से आप एक एल्गोरिथम अच्छे से सीख पाते हैं, उसको अच्छे से समझ पाते हैं। अब आगे अभी आपको समझ में आ गया, ठीक है, 2-3 दिन तक याद रहेगा, बट आगे जाते जाते you will forget what that algorithm was. Although code आप रेफर कर पाओगे कि this was the code, but you will forget कि ये काम कैसे करता था, ठीक है।
तो आपको फिर दोबारा से वो चीज़ उतना ही टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा। इसीलिए we will be making very small notes, छोटे छोटे नोट्स बनाएंगे। चार पॉइंट्स हैं, चार बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, और मैं आपको नोट्स दिखाऊंगा कि मैं कैसे नोट्स बनाता हूँ। Okay, there are two ways to make notes. पहला तरीका तो ये है that you make a notebook. दूसरा तरीका ये है that you maintain soft copy in your PC। Okay, तो ये हमारे पास दो तरीके हैं। Now what I used to do is I used to have a notebook when I was in college. उसका बेनिफिट क्या है यार, कंप्यूटर में भी तो नोट्स बना सकता हूँ ना मैं। बेनिफिट उसका ये है, ड्यूरिंग the boring lectures जिनसे मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता था, मैं उनको दोबारा से खुद पढ़ता ही था उन सब्जेक्ट्स को, मेरे को क्लास में समझ में नहीं आता था। In those lectures I used to sometime look at that notes. उन नोट्स को मैं देख लेता था, उनको मैं रिवाइज कर लेता था। That is why I used to have a notebook. वहां पर मैं अपना लैपटॉप तो नहीं खोल सकता ना, इसीलिए। So those who are college students can make a notebook. And soft copy का भी मैं आपको बताऊंगा कि सॉफ्ट कॉपी कैसे बनानी है, मतलब पीसी में कैसे स्टोर करने हैं नोट्स, वो भी बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं, ठीक है। तो दोनों का मिक्स आप रख सकते हैं अपने पास, and this is going to help you a lot during your preparation, ठीक है। चलिए, अब यार जो मेरे हार्ड कॉपी थी, मतलब जो मैं नोटबुक वगैरह मेंटेन करता था, वो मेरे पास अब नहीं रही है। I don't know, I lost it somewhere, but मेरे पास सॉफ्ट नोट्स हैं अभी भी। तो मैं आपको पहले अपने सॉफ्ट नोट्स से बताता हूँ कि मैंने वो कैसे बनाए हुए हैं, ठीक है। तो यार देख सकते हैं आप लोग स्क्रीन पे मैंने एक DSA नाम का पूरा एक फोल्डर बनाया हुआ है। उसमें मैंने DynamicProgramming के अलग क्वेश्चंस करे हैं, ग्राफ के अलग क्वेश्चन करे हैं, ग्राफ के अंदर जो सब टॉपिक्स आते हैं उनके अलग क्वेश्चन लिखे हुए हैं, then rolling hash, segment tree, इस तरीके से मैंने ये पूरा बनाया हुआ है। एंड ये मैंने कब बनाया, जब मैं इनके क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था। अब कोई भी नया क्वेश्चन या नया एल्गोरिथम मेरे सामने आएगा जिससे मुझे कुछ नया सीखने को मिल रहा है, ऐसा नहीं कि यार मैंने वो पहले से कर रखा है तो मैं इसको नोट्स में इंक्लूड कर दूंगा, वरना उससे मेरे नोट्स जो हैं बहुत बड़े बन जाएंगे, वो मुझे बिल्कुल भी नहीं करना है। I only have to include new things जो मेरे सामने नई आ रही हैं। अब जैसे मैंने कभी पढ़ा होगा ये मल्टी सोर्स BFS, मैंने कभी ये पहली बार पढ़ा होगा, राइट। तो उस टाइम पे मेरे को क्या करना है, I have to write the code of multi source BFS। अब यहाँ पर ये जो आपको दिख रहा है ना, this is not a general code, ये कोई भी जनरल कोड नहीं है, बल्कि एक क्वेश्चन है जो कि मैंने मल्टी सोर्स BFS पे किया हुआ था। ओके, एक क्वेश्चन मल्टी सोर्स BFS पे मैंने किया, उसको मैंने यहां पर लाके मेंशन कर दिया कि this was the question. इस क्वेश्चन का नाम था shortest path visiting all nodes. बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था और मेरे को कुछ नया सीखने को मिला। That is why I included this question in my collection of notes. अब मैंने इसके ऊपर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं जो मैंने सोचे थे while I was solving this question. ये पॉइंट्स मैंने सोचे थे, मेरे दिमाग में थे ये वाले पॉइंट्स, या फिर मैंने कहीं ना कहीं से सॉल्यूशन देखा होगा, समझा होगा, फिर मेरे दिमाग में ये वाले पॉइंट्स आए होंगे। तो ये मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिए। This is a really good use case of multi source BFS and all and all, जो भी मेरे दिमाग में उस टाइम पे आया। We can go back and forth between nodes but should never land on the same node. इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से लिख लिया है।
ऑलराइट, तो ऐसे ही आप लोग भी मेंशन कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैंने बहुत सारे और भी टॉपिक्स के नोट्स बनाए हुए हैं और सबके ऊपर कमेंट्स लिखे हुए हैं कि यार वाइल लर्निंग this algorithm और while solving this question I had this thing in mind. अब मैं चार बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं जो कि while making notes you should keep in mind. तो यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है। तो अगर आप लोग भी सिस्टमेटिक तरीके से DSA सीखना चाहते हैं then you can refer to coding ninjas courses, Jin courses पे सिर्फ आज के दिन आप लोगों को 40% डिस्काउंट मिल जाएगा, which is 18th of March. Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इन कोर्सेज का बेनिफिट क्या है, यहाँ पर आपको आपके इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए कोर्सेज मिल जाते हैं DSA के, C++, Java, Python में सिस्टमेटिक तरीके से, and you have the assignments along with this, questions भी आपको मिल जाते हैं। अलॉन्ग विद that कहीं भी आप स्टक होते हैं ना तो आपको TA support मिल जाता है, which is really good in saving time. तो TA support is one of the best thing which I like about the courses. Apart from that you get competitive programming के कोर्सेज, वेब डेवलपमेंट के कोर्सेज एंड डेवलपमेंट के और भी बहुत सारे कोर्सेज हैं जिनसे आप लोग अपने प्रोजेक्ट्स बना के रिज्यूमे में मेंशन कर सकते हैं। तो यार एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इन कोर्सेज के साथ आपको एक बुक भी मिल जाएगी जहां पर आप लोगों के सारे important data structures and algorithm mention होंगे, which is a really good handbook. So I am going to talk about these 4 points. So first thing is कि आप कोड मेंशन कर लें, जो भी आपने एल्गोरिथम सीखा, ओके, जो भी आपने डेटा स्ट्रक्चर सीखा उसका कोड यहाँ पर मेंशन करना है। अब ये नहीं है कि हर प्रॉब्लम का एक कोड यहाँ पर इंक्लूड करते चले हुए, ठीक है, लेकिन जिस प्रॉब्लम ने आपको कुछ नया सिखाया है, नया सीखने को मिला है, डेफिनेटली उसका कोड आप यहाँ पर लिखोगे। First thing is code. I am not saying write the algorithm because algorithm मेरे को पर्सनली खुद अच्छे नहीं लगते हैं कि इंग्लिश में उनको लिखो, उनको कोडिंग में कन्वर्ट करो। अलॉन्ग विद कोड आप यहाँ पर कॉम्प्लेक्सिटीज भी लिखेंगे, time and space complexities, okay. Then the second thing is you have to write some comments. अभी कमेंट्स क्या होते हैं? कमेंट्स वो होते हैं जब आपने ये एल्गोरिथम समझा था या ये क्वेश्चन समझा था, उस टाइम पे आप लोगों ने इसको कैसे समझा, किस चीज का एग्जाम्पल लेके समझा, किस चीज का रेफरेंस लेके समझा, ओके, वो चीज आपको यहां पर लिखनी है, कमेंट्स। कई बार ऐसा होता है ना, हम लोग नया कोड देखते हैं, हमें समझ में नहीं आता कि यार ये हमने क्यों किया है यहाँ पर, या इस बंदे ने ये क्यों किया है यहाँ पर। तो वो चीज़ ना आप अपना कोड दोबारा देखेंगे कुछ टाइम बाद तो आपको अपने कोड का समझ में नहीं आएगा कि आपने क्यों किया है यहाँ पर ऐसा। That is why you need to write comments कि आपने for what reason have you picked up this data structure, for what reason have you done a particular thing in the code. Comments बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। Then the third thing is write down the example questions. जैसे कि मैंने आपको दिखाया मेरे नोट्स में मैंने क्या किया हुआ है, मैंने instead of writing a general code of multi source BFS मैंने एक एग्जांपल ही रख लिया मल्टी सोर्स BFS का। ये अच्छा एग्जांपल था जो मैंने यहाँ पर रख लिया। अब यहाँ पर मेरे को एक दो और एग्जाम्पल मिलते तो मैं उनको भी मेंशन कर लेता अच्छे एग्जाम्पल्स को।
So after writing the algorithm, try that आप उसका एक दो अच्छा क्वेश्चन या तो कोड फोर्सेस से या Leetcode से या कोड स्टूडियो से कहीं ना कहीं से वहां पर रख लें कि this is the question जो कि मैंने इस एल्गोरिथम को यूज करके किया हुआ है। अगर आप लोग को डायरेक्ट एल्गोरिथम नहीं लिखना है ना, कई बार ऐसा होता है कि एल्गोरिथम हम लोग जनरल नहीं लिखना चाहते हैं, तो बस क्वेश्चन मेंशन कर सकते हो। उस क्वेश्चन से क्या होगा, वो क्वेश्चन को रटना नहीं हुआ, that is not remembering the question, that is remembering the algorithm with the help of an example question. Okay, तो यहां पर आप लोगों को एग्जाम्पल क्वेश्चन लिखना है, डेफिनेटली लिखना, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। Then the fourth thing is, अब आपने ये जो सारे नोट्स बनाए हैं इनका यूज कब आएगा? इनका यूज जब आएगा जब आप इनको पढ़ेंगे, दोबारा से रिवाइज करेंगे। तो यार अब ये जो नोट्स बन जाएंगे इनको आपको पढ़ने में बहुत ही मजा आने वाला है, क्योंकि आपने खुद ही कोड लिखा है, खुद ही आप लोगों ने कमेंट्स लिखे हैं। लेकिन अगर आप इनको फिर भी 5-6 महीने बाद पढ़ेंगे ना, तब आपके दिमाग में से ये चीज़ निकलने लग जाएगी। तब ये जो नोट्स हैं आपके, इन पे भी आपको टाइम लगाना पड़ेगा ज़्यादा, ऑल्दो कंपेरेटिवली कम टाइम लगाना पड़ेगा, बट हाँ टाइम लगाना पड़ेगा। That is why I would advise you कि यार वंस इन अ मंथ कभी कभी एक दिन निकाल करके ना इन नोट्स को गो थ्रू कर लो। यार this is the question that I solve using multi source BFS, okay this is the code, this is the question that I solve using segment tree, okay nice. तो इस तरीके से आपको सेगमेंट Tree याद आ गया, मल्टी सोर्स BFS क्या होता है वो याद आ गया, सारी की सारी जो ट्रिक्स जो भी आपने सीखी हैं, टेक्निक्स जो आपने सीखी हैं, डेटा स्ट्रक्चर जो सीखे हुए हैं, सब दिमाग में आ जाएंगे। ओके, और अब कुछ पॉइंट्स उन लोगों के लिए जो कहते हैं कि यार भैया हम लोगों को क्वेश्चंस याद नहीं करने, हम लोगों को सीखना होता है। तो यार देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पर आप लोग क्वेश्चंस याद नहीं कर रहे हो, आप लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करने की टेक्निक्स याद कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आप लोग सीख रहे हो कि क्वेश्चन को किस एल्गोरिथम से सॉल्व किया जाए, that is what problem solving is. जो लोग पूछते हैं ना कि भैया how to develop problem solving skills, तो इस तरीके से आप लोग डेवलप कर सकते हैं। You know which algorithm to use at which place, तो इस तरीके से आप लोग इसको अच्छे से एज अ नोट रख सकते हैं। And whenever there is an interview, आप लोगों को बस एक दो दिन लगेंगे नोट्स को रिवाइज करने में, and you will be really confident before going to the interview. ठीक है, कॉन्फिडेंस आपको बहुत ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। अभी सारी टिप्स एंड टेक्निक्स को आप लोग फॉलो करो, अच्छे से अपने नोट्स बनाओ, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो आप लोगों को वीडियो अगर पसंद आ रही है तो, और मेरे को कमेंट्स में बता दो कि आप लोगों को फ्यूचर में किस किस टाइप की और वीडियोस चाहिए। Okay, all the best for your interviews, all the best for your placements, and see you in the next video. Bye bye.